दोस्तों, क्या आप सिंपल ग्रेजुएशन के बजाय आपने कोई integrated course किया हुआ है? Integrated course जैसे कि आपका ग्रेजुएशन के साथ साथ जो है कुछ अलग डिग्री भी आपने ली हुई है। जैसे कि अगर हम बात करें bsc LLB की, ba llb की, या फिर जो है bsc B.ed की, ba b.ed की, इस प्रकार से जो आपका कोर्स होता है जिसमें कि आपका ग्रेजुएशन इंक्लूड होता है और साथ ही साथ आपके पास कुछ अलग एक्स्ट्रा डिग्री भी होती है। जैसे आपने bsc B.ed अगर आपने किया है तो आपका जो है bsc भी इसमें होगा और आपका जो है b.ed भी जो है इसमें होगा। तो इस प्रकार से अगर आपने कोई integrated course किया हुआ है तो ऐसे में क्या आप UPSC के लिए एलिजिबल होते हैं? आप जो है सिविल सर्विसेज का एग्जाम दे सकते हैं। बहुत सारे बच्चे जो है इस बात को लेकर के कंफ्यूज है। कुछ बच्चों का ये भी सवाल है कि जैसे मान लीजिए कि कोई गवर्नमेंट वैकेंसी है जिसमें कि एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन मांग रहा है और आपने integrated course for example आपने bsc LLB कर रखा है, तो क्या आप वहां पर उस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं? तो ये सारे डाउट जो है आपके इस video में क्लियर हो जाएंगे, बस आप video को एंड तक जरूर देखिएगा। Hello everyone, this is Anuradha and welcome back to my channel Annu Miss. तो चलिए फ्रेंड्स video शुरू करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स सबसे पहले अगर हम बात करें कि अगर आपने कोई integrated course कर रखा है तो ऐसे में क्या आप UPSC के लिए एलिजिबल होते हैं? तो फॉर एग्जांपल अगर आपने bsc LLB किया हुआ है या फिर ba LLB किया हुआ है या फिर bsc B.ed किया है, ba b.ed किया है, इस प्रकार से बहुत सारे और भी integrated course होते हैं। तो integrated course के साथ क्या आप UPSC का exam दे सकते हैं? तो जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल जो है UPSC के लिए एलिजिबल होते हैं। आप जो है आईएएस पीसीएस अगर बनना चाहते हैं तो बन सकते हैं, आप उसके लिए योग्य होते हैं। पहला डाउट क्लियर। दूसरा डाउट ये है कि जैसे मान लीजिए कि अगर कोई गवर्नमेंट वैकेंसी निकल रही है जहां पर कि ग्रेजुएशन मांग रहा है, तो क्या आप integrated course के साथ उसके लिए एलिजिबल होते हैं? फॉर एग्जांपल आपने bsc LLB कर रखा है और आप जो है कोई ऐसी फॉर्म निकल रही है जिसमें ग्रेजुएशन मांग रहा है, तो बिल्कुल जो है आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर आपने koi bhi integrated course किया हुआ है तो आप हर उस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होते हैं जहां पर एलिजिबिलिटी जो है वो ग्रेजुएशन मांगता है, क्योंकि आपका integrated course में जो है ग्रेजुएशन भी शामिल होता है। जैसे अगर आपने जो है B A, b.ed किया हुआ है तो इसमें आपका BA भी शामिल होता है और प्लस आपके पास b.ed की भी डिग्री होती है, तो आप जो है उस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं जहां पर कि ग्रेजुएशन जो है एलिजिबिलिटी मांग रहा है। दूसरा डाउट क्लियर। तीसरा डाउट ये है, जैसे मान लीजिए कि अगर आप जो है, अ, b.ed, bsc B.ed किए हुए हैं या फिर जो है ba b.ed किए हुए हैं, तो ऐसे में क्या आप टेट का एग्जाम दे सकते हैं? तो जी हाँ फ्रेंड्स, आप जो है बिल्कुल TET, C TET, super TET, कोई सा भी टेट जो है आप दे सकते हैं, क्योंकि आपका ग्रेजुएशन तो है ही और प्लस आपका b.ed की भी डिग्री उसमें है, यानी कि आपने b.ed भी कर रखा है उसी में और आपका ग्रेजुएशन भी उसी में कंप्लीट है, तो आप जो है बिल्कुल टेट का एग्जाम दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने llb किया हुआ है, यानी कि integrated course के साथ किया हुआ है, तो जहाँ पर एलिजिबिलिटी llb मांग रहा है आप जो है llb के लिए भी अप्लाई वहाँ पर कर सकते हैं, आप उसके लिए भी एलिजिबल होते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपने कोई integrated course किया हुआ है, कोई भी, integrated course आपने किया है तो हर उस जगह पर अप्लाई कर सकते हैं जिसकी एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन है और प्लस साथ ही साथ जिसके साथ आपने integrated course कर रखा है, जैसे b.ed के साथ किया है, llb के साथ किया है, तो आप जो है b.ed जहां पर मांग रहा है वहां पर भी अप्लाई कर सकते हैं और llb जहां पर मांग रहा है वहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और अभी अगर आपके माइंड में कोई डाउट है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स आपका एक लाइक ही हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो बिल्कुल कोई चार्ज नहीं लगना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, केवल लाइक करना है, शेयर करना है। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल अगर आपको हेल्पफुल लग रहा हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे नए video में। Thank you.